तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि National Education को लेकर Mahatma Gandhi के क्या व्यूज थे। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि National Education को लेकर किस तरह से Mahatma Gandhi ने अपने व्यूज रखे हैं। उन्होंने सिर्फ यहाँ पर कमियां और खामियां नहीं गिनवाई है, बल्कि कुछ सॉल्यूशंस भी बताए हैं। तीन तरह के किस तरह से कमियां गिनवाई है और किस तरह से उनके सॉल्यूशंस दिए हैं, इस वीडियो में हम लोग ढंग से डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो की एंड में।
दोस्तों, National Education को लेकर Mahatma Gandhi के क्या व्यूज़ थे, इस बात को जानने में काफ़ी लोगों का इंटरेस्ट है। उन्होंने खुद इस बात को लिखकर क्लियर किया है कि National Education को लेकर वो क्या सोचते हैं। वो बोलते हैं कि आज जो एजुकेशन सिस्टम है, मतलब उनके टाइम पर जो सिस्टम था, उसमें कमियां ही कमियां थी, खामियां ही खामियां थी। जो चीज़ शायद आज हमें पता चल रही है वो Mahatma Gandhi को काफ़ी पहले पता चल चुकी थी। काफ़ी पहले उन्होंने ये बात बोल दी थी कि तीन मैटर्स को लेकर इस सिस्टम में कमियां हैं। गौर से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। तीन मैटर्स कौन-कौन से हैं। पहला मैटर ये है कि ये सिस्टम पूरी तरह से फॉरेन कल्चर पर बेस्ड है कंप्लीटली। इसमें इंडियन कल्चर की कहीं भी बात नहीं की जाती। इंडियन कल्चर का एक तरीके से नामो निशानी नहीं है। दूसरा, दूसरी कमी ये है कि इस एजुकेशन में आपको सिर्फ ब्रेन की ट्रेनिंग दी जाती है, मतलब दिमागी रूप से आपको मजबूत बनाने की कोशिश की जाती है। प्रैक्टिकल एजुकेशन देने में, मतलब हाथ का काम सिखाने में इसमें कोई फोकस नहीं किया जाता। और तीसरी सबसे बड़ी कमी ये है कि बच्चों को फॉरेन मीडियम में एजुकेट किया जाता है, मतलब फॉरेन लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में हमारे बच्चों को जो एजुकेशन दी जाती है उसमें कभी भी रियल एजुकेशन उन्हें नहीं मिल सकती है। तो ये तीन बड़ी कमियां थी, इनको डिटेल से समझाते हैं वो अपने इस एसे के अंदर। देखो, उनके कहने का मतलब क्या है, मैं आपको डिटेल से समझाने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले उन्होंने कहा कि इसमें हमारे कल्चर का कोई नामो निशान नहीं है। ये बात सच है। स्कूल की टेक्स्ट बुक में आप देखना और प्रैक्टिकल लाइफ में आप देखना, कहीं भी आपको कनेक्शन नहीं मिलेगा जो बच्चा सीखता है। क्या सीखता है बच्चा? वो जो टेक्स्ट बुक में सीख रहा है उसका क्या कनेक्शन है उसकी प्रैक्टिकल लाइफ से? हमें हमेशा ऐसी चीज़ें पढ़ाई जाती है जिनसे हम कनेक्ट नहीं कर पाते। विदेशियों का जीवन दिखाया जाएगा, विदेशियों के बारे में बताया जाएगा, जिनके बारे में बच्चा जानता तक नहीं है। और देखना, जितना ज़्यादा बच्चा इस सिस्टम में ऊपर जाता जाता है, उतना ज़्यादा अपनी प्रैक्टिकल लाइफ, अपने कल्चर से वो दूर होता जाता है। उसकी टेक्स्ट बुक में उसके कल्चर को ऐसे दिखाया जाता है जैसे उसका कल्चर बेवकूफ़ियों से, अंधविश्वास से, जंगली पने से और ना जाने कितनी बेकार चीज़ों से भरा पड़ा है। लेकिन ये बात सच नहीं है। उसे सिर्फ ये सिखाया जाता है कि वो अपने कल्चर से नफरत करना शुरू कर दे।
वो बोलते हैं कि मुझे अगर मौका मिले तो मैं आज ही मार्केट में जितनी भी टेक्स्ट बुक चल रही है ज़्यादातर को ख़त्म कर दूँ और अपने कल्चर से जुड़ी टेक्स्ट बुक को लिखवाना शुरू कर दूँगा। तो पहली चीज़ इन्होंने बोली कि अपने कल्चर को शामिल ना किया जाए, ऐसी टेक्स्ट बुक मार्केट में नहीं होनी चाहिए। दूसरा इन्होंने बोला कि हमारा देश, यहाँ पर ब्रेन की एजुकेशन दी जा रही है सिस्टम में, तो हमारा देश जो 80 परसेंट किसानों से भरा पड़ा है, जहाँ की ज़्यादातर आबादी खेती पर डिपेंड करती है, वहाँ पर तुम ये ब्रेन वाली एजुकेशन दोगे तो पॉपुलेशन सक्सेस कैसे करेगी? जब प्रैक्टिकल लाइफ में वो काम ही नहीं करेंगे। अगर बच्चे सिर्फ ब्रेन को ट्रेन करेंगे तो बाद में जब रियल लाइफ में वो जाएंगे तो मेहनत मजदूरी करने में उन्हें शर्म आएगी। उन्हें मेहनत करने से नफरत करना क्यों सिखाया जा रहा है, मेरा ये सवाल है। क्या बुराई है खेती करने में और घर का काम करने में? उन्हें क्यों इन चीज़ों से नफरत करना सिखाया जाता है? और उनका ये भी मानना था कि शिक्षा एक ऐसी चीज़ है जिसे कंप्लीटली फ्री होना चाहिए, लेकिन आज इसका उल्टा हो रहा है। शिक्षा के लिए न जाने कितने ही पैसे वसूले जाते हैं माँ बाप से। दोस्तों, वो सिर्फ कमियां नहीं गिनवा रहे, यहाँ पर एक सॉल्यूशन भी उन्होंने रखा है। वो कहते हैं कि स्कूलों में ही क्यों ना हम बच्चों को मैनुअल वर्क सिखा सकें। मैनुअल वर्क मतलब जैसे सूत काटना। अब आप कहोगे कि गांधी जी तो सूत काटने को प्रमोट करते थे, क्या इसी से देश चल जाएगा? तो जिस टाइम पर वो थे, वो बोलते हैं कि देखो, पहली चीज़ सूत काटने से वो कुछ सीख जाएंगे, ठीक है, और इससे क्या है, स्कूलों की फ़ीस भी वसूल हो जाएगी। और मैं इस काम को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हम एक हम एक गरीब कंट्री हैं इस वक्त, तो क्लोथ प्रोडक्शन हमारे लिए, कपड़ा उत्पादन एक बेटर काम है, इससे बेटर काम अभी तक कोई नहीं हो सकता हमारे लिए। तो ये सिखाओ बच्चों को। वो पूछते हैं कि क्या ये चीज़ आपकी टेक्स्ट बुक सिखा सकती है? नहीं, ये चीज़ आपका टीचर आपको सिखा सकता है प्रैक्टिकली, ये सब चीज़ें। तो दूसरी चीज़ भी उन्होंने समझा दी कि ब्रेन की एजुकेशन ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं, ब्रेन की एजुकेशन पे प्रैक्टिकल वर्क भी सिखाओ बच्चों को। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो जो क्रिटिसाइज़ करते हैं, कहते हैं medium of instruction foreign language नहीं होनी चाहिए। वो बोलते हैं कि सब जानते हैं, वो बोल रहे हैं कि सब जानते हैं मुझे इस विदेशी प्रणाली में एजुकेशन देने वाले तरीके से कितनी नफरत है। ये सबसे बड़ी ट्रेजेडी है कि आज हमारे बच्चे इस लैंग्वेज को समझ नहीं पाते और रट्टू हो जाते हैं, जिससे वो अपनी नॉलेज को जैसे छन्नी में से आ, पानी नीचे जाता है, वैसे ही उनकी नॉलेज पास ऑन नहीं कर पाते वो किसी को, क्योंकि वो फॉरेन लैंग्वेज समझ ही नहीं पाते। जब वो समझ नहीं पाते तो पास ऑन कैसे करेंगे? मेरे पास अगर ताकत होती तो मैं आज ही इस लैंग्वेज में छपी हुई सारी बुक्स को मार्केट में बैन कर देता और अपनी लैंग्वेज में पढ़ाना शुरू कर देता, बाद में टेक्स्ट बुक छपती रहती। इसलिए शायद अंग्रेज़ मुझे पसंद नहीं करते और मुझ पर बहुत सारे चार्जेस लगा दिए कि मैं अंग्रेज़ी लैंग्वेज को बदनाम कर रहा हूँ। यंग इंडिया नाम का एक जर्नल चलाते थे Mahatma Gandhi, वो बोलते हैं कि उस जर्नल में उन्होंने लिखा था कि इंग्लिश लैंग्वेज सिर्फ इंटरनेशनल कॉमर्स और डिप्लोमेसी की लैंग्वेज होनी चाहिए। वो इस बात से डिनाई नहीं करते कि इस लैंग्वेज में ख़जाना नहीं है, इस लैंग्वेज में ख़जाना है। वो कहते हैं ये बहुत सारी नॉलेज से भरी हुई लैंग्वेज है इंग्लिश लैंग्वेज, इसको नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। लेकिन इसी के साथ साथ वो बोलते हैं कि इस खजाने को ट्रांसलेट करने की जिम्मेदारी उन लोगों पे है जिन लोगों की लैंग्वेज पर अच्छी पकड़ है। उन लोगों का काम यह है कि इस अंग्रेज़ी भाषा के खजाने को हमारी देसी भाषा में ट्रांसलेट कर सके, ताकि देसी इंसान भी इस चीज़ों को समझ सके। ये एक बहुत अच्छा ज़रिया होगा हमारे यहाँ की एजुकेशन को बढ़ाने का। तो ये तीन चीज़ें उन्होंने बताई, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी इस वीडियो में जो भी बातें मैंने की। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको Mahatma Gandhi के आइडियाज़ पसंद आए होंगे दोस्तों। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।